नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते करने राशिवालों दोस्वों मात्र 72 घंटे बचे हैं आपने जो भी शोचा है वह बात याश्मे श्रही होने वाले हैं जिया दोस्वों आपको बता दें कि अगले 22 घंटों के इंदर तीन गरहों की मिननशार्ष आप शिवे के जुनकाल में बड़ा राजयों का निर्मान हुआ है और याश्मे भगवान भुलनात का बैशिरबाद आप शिवे के जुनकाल में आपको प्रार्व होने वाले हैं जिसे दोस्वों आप शिवे का जीवन बिल्कुल ही बदलने से कोई रोगने शक्ति जिया दोसों आपको भुटons आपको भुटा दें कि अगरगरों की सिवे थियंग तो दोस्तों एक ती में हैं तो दोसों ने शांवदनी बतनी के अशक्ता होती हैं तब ही जाकर उन्हें कारियों में लाफ की प्राप्ति होती है जे दोसों और अगर शुब हैं और परिशुवर का भी अशुरवाद आपके शाहत है तो दोसों दिन दुगनी रात चोगनी का शमय आप शुब के लिए होगा जे दोसों और यही कुछ इस्तियां अगले 72 घंट की अर्थी तंग्यां भी खत्म होगी जे दोसों आपको बता दें के अगले 72 घंटों के अंदर आपको कौन-कौन शुब शुब के लिए हैं जानने के लिए आप मारे शाद वीडियो के अंतर तक बने रहेगा इस वीडियो में दोस्तों आप सभी महत्त पूंजान करे को ज जुन में क्या-क्या शुदार कौन से बड़ी चमतकार होने वाले हैं तो दोस्तों अंत तक देखिएगा उससे पहले दोस्तों जोई भगवड़ी को लाइक करके कमेंड बॉक्स में शच्ची मंच से जय भूलिनात लिखेगा रोजी का और भगवान भूलिनात का सीदा शि दोस्तों यश में घर में किसी नईदी की रिस्तिदार के आगमन से खुशी का माहल रहेगा तधा किसी महतपुन मुद्दे पर शला मशवरा होने से कोई शमधान भी यश में मिलेगा दोस्तों कोट कजैरी शमधी जो भी मामले पिछले कापिश में से लंबीत चल रहे थे उन पर यश में खाम करने का उचित समय होगा शादी दोस्तों यश में घर के किसी जदेश के बिवाईक शमधों में किसी परकार की दिक्कत उत्पन हो शकती है प्रणतों यश में शांती पुर्ण तरीके से समिश्या का शमधान निकालने की आप कोशिश करें किसी पर भी यश में आप अधिक भरुशार ना करें अधिक पिश्वास ना करें यह आपके लिए नुक्षान डायक यश में हो सकते हैं इसके प्राहत दोस्तों यश में आपको शरकारी नोकरी की चाह रखते हैं दोस्तों यश में आपको मेहनत और इंतजार दोनों ही करना होगा लेकि इसको प्रामे दोस्तों यह शमी आपके लिए जो समय होंगे आपके दिंजरेया के लिए जो समय होंगे दोस्तों इस रासी के लोगों का वहवार जो है कूसल होते हैं आप भी परिश्टित्वी में कारी को पूरा करने की जहमता रखते हैं दोस्तों शमाई तथा परिवार में मान शमा तथा परतिष्ठा में यह शमी जापा होगा तथा परिवार में परस पर प्रेम और स्वहर्द बना रहेगा शाधी दोस्तों यह शमी अपनी भावगता में और उदारता जशी कमजोरियों पर नेंतर रखें विद्यारती सोशल मेडिया तथा मित्रों के साथ घूमने फिरने में अफना शुमे वर्थ ना करें कोई भी नया नियुवेश करने स्वे पहले अच्छे तरह जांच परताल करना आपके लिए आश्र होगा इसके परताल दोस्तों यह शमय युवाओं के लिए जो दिन होंगे दिन खाष और महत्मुर रहेगा दोस्तों आप जिस भी बात में हाट डालेंगे वो उसका शोना बना देंगे दोस्तों यह शमय परिवाद शमय में आपकी जुमेदारियां बढ़ेंगे लेकिन इनकी खाष तकलिफ आपको नहीं होगी दोस्तों समाज में आपको नाम और शमान दोनों मिलेगा जिन लोगों के शाथ कुछ शमय में समन ठीक नहीं चल रहे थे उनके शाथ भी मन मुठाव मिटाने का यशमी मोका आपको प्राप्त होगा शाधी दोस्तों इसके उपरांत आपके लिज़ शमय होगे अगर कोई प्राप्टी या फिर वहान खरदने का युज़ना बना रहे हैं तो दोस्तों उश्पर अमल करने का उच्चे समय होगा दोस्तों किशी धार्मी या फिर शमाजी के विदियों में शामिल होने का मंतरन भी मिलेगा ता लोगों के बीच आपका विस्यस यसमी रुटबा बना रहेगा दोस्तों यश्पर में आएके शुरूत बनेंगे प्रंतु शाथ ही खर्चे भी अधिक रहेंगे दोस्तों किशी रिष्टेदारां अथवा घनिश मित्रों के शम्मनित कोई अपरी घटना घटित होने से जिसकी वज़त से आपके मन में यश्पर में वश्थित रहेगा बिन शमजे किसी भी नए कारियों को आरंब यश्मे ना करें ये आपके लिए बैतर होगे दोस्तों यश्मे कम से कम समय में अधिक काम को खत्म करने का आपका जो प्रयाश यश्वफल होगा जिसके दोरा आपको खुद के प्रती खुद के लिए वक्त निकालना और शान भी हो शकता है दोस्तों यश्मे आपकी होबी दोरा पेशा कमाने का मोगा भी आपको प्राप्त हो शकता है इसके ब्रांद दोस्तों यह शुमे आपके लिए जो दिन होंगे आपके लिए जो शुब समचार को प्राप्त करने के लिए आपके कापे शुमे से आतुर्थे दोस्तों यह हुआ शुब समचार आपको प्राप्त हो जकता है दोस्तों आप शुभी कारियों को योजनाबत तरीके से निप्टाने में यश में सक्चम रहेंगे किसी भी मुश्किल परस्तिती में उसका डट कर मुकावला करना आपको यश में शफल रखेगा इसके ब्रांदे दोस्तों यश में अधिक महत्मा कांग्शी होने की वज़र से किसी भी अनुचित कारे में हाथ नौ डाले दोस्तों यश में उससे कोई भी जो फायदा नहीं होगा और आपको नुक्सान यश में हो सकता है यवाओं को अपने केरियर शमंदी परट्योगेता में शफलता पाने के लिए अधिक महनत करने की भी आवर्शकता होंगी शादि दोस्तों यश में आपके जोन में आया ठहराओ आपको आगे की बातों के बारे में तयारी करने का एक मोका देगा दोस्तों इसलिए प्रस्ति और खुद का जो है अवलकन करके खुद को और बेहतर बनाने का प्रयाश करें दोस्तों यश में परिवार्ट शमंदी काम के वज़े आपको यात्रा का मोगा भी मिल सकता है इश्कु पराओं दोस्तों यहाश में अगर आपकी क्यरेर को लिकर बात करें तो दोस्तों मार्केटिंग शमंदी काम जो पूरे करने के लिए दिन अत्यूत्तम होगा भागदोल बने रहेगी लेकिन दोस्तों किसी भी तरकी पेपर शमन्दी काम जो है या कम्प्लिट याश में आप कर सकते हैं दोस्तों किसी भी परिशा प्रतिगुदा में अगर आप बेट रहे हैं तो दोस्तों सफलता मिलने की पूरी समभाव न बनेगी अज़ा दोस्तों शमे का भरपूर आप यह शमे फाइदा उठाएं इसको प्राहत दोस्तों यह शमेश में आपके वैशाय के लिएुवशाय के लिए यह समे होंगे ओपिस में अपने काम को बहुत अधिक संजितगी और फिर गंबिर्ता से करने की भी आउशकता होगी इसको प्रांदी दोस्तों यह समय आपके केरियर के लिए जो शमय होगे दोस्तों कारोबार में कोई नई उपलवदी मिलने से ज़्यादा सोच विजार ना करके तूरंद उस पर अमलक रहें यह समय आई के नए शुरोद बनने के उचित योग बन रहे हैं दोस्तों नोकरी में चोटी मोटी समय साएं से आएंगी परन्तु बौस तो रश वरश यृधिकारियों की मदद से उन्हें स्टूल जाने में आप सक्षम रहेंगे इसको प्रांद दोस्तों यह समय आपके केरियर के स्युरी समय होगे दोस्तों मसनेरी तथा तकनिकी कारियों से समधित और शाय में यश्मी सखलता मिलीगी परन्तु अपनी कारिप्रणाली तथा वाइसता समधियों जनाओं को भी किसी के समख से जाहिर ना करें और पिश में आपकी किसी परिशानिश में सकर्मी का पूरा सयोग आपको मिल सकता है जो की आपके मन को प्रशन रखेगा इसको प्रावन दोस्तों यहर्ष में अगर आपकी लव लाइफ के लिकर बात करें तो पती पतनी के शंबनों में बहतर तालमेल बना रहेगा प्रतु प्रेयम प्रशंगों का प्रभाव परिवार वापी श्माज में अच्छा नहीं जाएगा इसलिए दोस्तों यहश में इसको लेकर थोड़ी सावधाने जरूर बरते हैं इसको प्रावने दोस्तों यहश में पार्टनर्स के बीच बनी दूरियां मेटाने का समय होगा इसको प्रावने दोस्तों यहश में आपके लव लाइप के लिज़ श्मय होगे आपके पारेवलिक जीवन के लिज़ श्मय होगे दोस्तों परिवार में आपसे समाजिश बना रहेगा पती पतनी के बीच जोए खटी मेटी नौक जोग भी यहश में रह सकती है प्रंतु दिमाक्षे और आपसे सूच बुष से समस्या का हल निकालें प्रेम समदों में यहश में मयदोता बनी रहेगी इसको प्रावन दोस्तों यहश में आपके लव लाइप के लिज़ श्मय होंगे दोस्तों पारेवरिक महौल शुखत बना रहेगा घर में नए महमानों के आग गर्श में कमर-दर्द कोई श्मस्या हो सकती है इसको प्रावन दोस्तों स्वास्त के लिए शिश्मय होंगे अट्यतिक गुष्ण आपके श्वास्त के लिए नकार्तमग शावित हो सकता है वहाँ चलाते श्मय बहुत अधिक शावदानी बरतने की भी आवश्यक्ता होगी वही दोस्तों इसके उप्राइब आपकी श्वास्त के लिए श्मय होगी दोस्तों साम तक श्वास्त अत्ति उप्तम होगा परम्तु इसका खतई या मतलब नहीं है कि आप श्वास्त के परतिला परवाई परते दोस्तों अपनी देंचरिया को शुवेश्दी तेरिया के आपके लिए यह बैतर होंगी दोस्तों यश्मे आपको कौन से उपाये को करना चाहिए दोस्तों रभिबार का दिन शुरी भगवान को शमर पीते यश्मे दोस्तों यश्मे आप जल में गुड डाल कर शुरी को अर्ग दे और फिर नदी में दोस्तों परहुइद कर दे यह दोस्तों यह उपाये आपके लिए भागिशाली चाहिए दोंगी और यश्मे कौन से बहतर बना पाएंगी तो दोस्तों और यश्मे अधिक जनकारे के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले और साथी बेल आइकन को प्रिश कर दे धन्यवाद